एलो स्टुएंट्स, वेल्कम तू दक्षिनाई ग्लासरूम, बच्चों आज हम स्ट्रक्चल आइंटिफिकेचन और प्योसी का एक्सरसाइज टू सॉल करते हैं, देखते हैं बच्चों पहले कुशिन नुमर वन, बच्चों कुईनीन का मॉलेकुलर फॉर्मूला दिया है, C20, H24, N2 और O2, ठीक है बच्चों, इस मॉलेकुलर फॉर्मूले के बेसिस पर हमें पताना है, इसमें कितने डबल बॉन और कितना रिंग होगा, ठीक है बच्चों, तो हम इसके लिए D-U निकालते हैं, 1 by 2, 2N4, माइनस N1 प्लस N3 प्लस 2, ठीक है बच्चों, तो हम इसको सॉल करते हैं, तो 2 इंटू, कार्बन टेट्रावलेंट है 20, माइनस बच्चों, हाइड्रोजन है 24, और नाइट्रोजन है बच्चों, ट्रावलेंट, जो कि जिसके अटम्स है बच्चों, 2 और प्लस 2, यहां से हम देखेंगे, तो डियू मिला हमें बच्चों 10, तो बच्चों 10 डियू पर देखिए, जो कॉम्बिनेशन बन रहे हैं, फर्स्ट ऑप्शन में, तो फर्स्ट ऑप्शन में है 5 डबल बॉन्ड, प्लस 6 रिंग, तो बच्चों डबल बॉन्ड और रिंग को एड़ क ठीक है बच्चों तो इसका डियू 10 आ गया, ठीक है बच्चों यही आंसर आ गया आपका, आंसर 2, ठीक है, थर्ड ऑप्शन में देख रहे हैं बच्चों, 6 डबल बॉन्ड, प्लस 3 रिंग, तो बच्चों यहां से मिल गया, डियू 9, ठीक है, और फोर्थ ऑप्शन से ठीक है बच्चों, कॉश्चन नमबर 1 सॉल किया, अब देखते हैं बच्चों कॉश्चन नमबर 2, कॉश्चन नमबर 2 में पूछ रहा है बच्चों, यह कंपाउन दिया हुआ है, इस तरीके से, डबल बॉन्ड, और बच्चों हमने इसका हाइड्रोजनेशन करवाया, ठीक इस तरीके से, ठीक है बच्चों, आइसे पुछाएं कि विचादा following, is the correct statement about P and Q, तो बच्चों एक option में, दो option में तो आयू पी इसी नेम दिया हुआ है, और third और fourth option में लिखा है, थार्ड में लिखा है कि du of reactant, piece 3, तो reactant P का कर दियू की बात करें बच्चों, तो du क्या है, बच्चों रिंग प्लस double bond, अब बच्चों रिंग तो इसमें एक ही है, double bond देखने हैं तो 1, 2 और 3, 3 double bond है तो बच्चों इसका du कितना आ रहा है, बच्चों du इसका 4 है, यह तो गलत हो गया, फिर करना du of product Q is 0, तो बच्चों आप इसका du बात करें, तो इसका du 1 है, क्योंकि इसमें एक ring है, double bond तो कोई है नहीं, ठीक है बच्चों, अब देखिए, अब first और second में IUPAC नेम दिया हुआ है, ठीक है, यह कह रहा है कि 1 methyl, तो बच्चों इसकी नमबरी यहां से एकते हैं, 1, 2, 3, ठीक है, तो बच्चों यह methyl है, और 3 पर अगर आप देखें बच्चों तो हुआ है इसमें, तो 1, और 2, और 3, इस तरीके से रहेगा, तो बच्चों यह हो जाएगा, इसके नेम के साफ से देखें, तो first option में लिखा है, बच्चों 1 methyl, ठीक है, और बच्चों 3 पर दूसरा substituent है, 3, और उसके अंदर भी बच्चों complex substituent है, तो 2 पर branching है, तो 2 methyl, methyl, propyl, ठीक है, और cyclohexane, ठीक है बच्चों तो यह पहले आ जाएगा, जिसमें methyl, और इसमें methyl के बच्चों पर प्रोपाइल भी लगा हुआ, यह खतम हो जाता है, ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हमने question जो 2 है, इसका answer मिला बच्चों में, 1, ठीक है, next question देखते हैं 3, जिसमें हम से पुचा की विचा था, following alkyne, on catalytic hydrogenation, बच्चों जब कर रहे होंगे, तो triple one बच्चों, single one में change हो जाएगा, हमें कुछ इस तरीके से मिलेगा, ठीक है, तो बच्चों यहाँ ध्यान दीजिए, यह क्या है, बच्चों, carbon और carbon की बीच में triple one है, यहाँ पर बच् six or seven, बच्चों यहाँ पर मिलना है, four, ethyl, heptane, ठीक है, यह बच्चों, हमें जो चाहिए, वो नहीं मिला यहाँ से, अब बच्चों कर हम इसको देखे, ठीक है, तो यहाँ पर भी बच्चों क्या है, यहां पर यह बच्छों कार्बन और कार्बन की बीच में ठीपल बॉंड है तो इसमें दो कार्बन है और यह दो कार्बन का single bond वाला जो group है बच्चो वो ethyl group होता है आप देखिए numbering 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7 बच्चो ये है 3 ethyl heptane ठीक है बच्चो तो जो चाहिए हमें मिला अगर बच्चो आप यहां से निकालने की कोशिस करते हैं ठीक है तो बच्चो इसमें देखिए ये मिलता हमें बच्चो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8 कारवन होगे बच्चो इसमें ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 बच्चो ये मिलना है 3 methyl octane ठीक है बच्चो इसकी बात कर लेते हैं ठीक है बच्चो इसमें देखिए इसमें अगर हम लिखें तो 1, 2, 3, 4, 5 और 6 तो इसमें 6 कारवन है प्रिंसिपल चैन में ठीक है ठीक है 3 थाइल hexane ठीक बच्चो तो हमने इसको किस तरीके से solve किया आपने देखा अब बच्चो नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं question number 4 तो fourth question में लिखा है कि N-alkane with molecular formula C-7-H-16 C-7-H-16 molecular formula कहें कि Alkane है और 7 monoclorinated product बनते हैं बच्चो अब इसका हम chlorination कराते हैं तो seven product बनते हैं और वो product कौन से हैं बच्चो monoclorination वाले ठीक है बच्चो तो हमें यह बताना है यह Alkane कौन सा होगा तो बच्चो option देखेजिए first option में है heptane ठीक है तो 1,2,3,4,5,6,7 तो बच्चो हेptane में seven product बन सकते हैं क्या तो आप देखिए ठीक है तो हम क्या करते हैं बच्चो 1,2,3 बीच में बैठे इस carbon पर ठीक है तो carbon बच्चो और है तो हम बीच में बैठे के तो इस तरफ बच्चो आपको left में one, two, three carbon मिलते हैं राइट में भी बच्चो क्या है ठीक है और बीच वाला किया बच्चो different type का होगा तो इसके तो बच्चो चारी product बनेंगे ठीक है तो हमें चाहिए अभी हमारा answer नहीं मिला बच्चो next देखिए second option अब second option में है बच्चो two methyl hexane तो आप two methyl hexane बना लेजिए ठीक है तो one, two, three, four, five, six तो बच्चो यह आगया two methyl hexane तो आप देखिए अब देखेंगे तो आप आपको बीच में अगर हम बैठने की कोशिस करते हैं चुकि छे carbon है one, two, three, four, five, six तो six carbon है प्रिंसीपल chain में आप बीच में बैठेंगे तो left और right पार्ट बच्चों symmetrical नहीं है तो सब अलग अलग होंगे यह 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 B और यह C और यह D और यह E तो इसमें बच्चों मेले हमें कितने पांच प्रड़क्ट ठीक है अब बच्चों next देखें अगर आप next option है बच्चों three methyl hexane तो third option की बात करें बच्चों तो उसमें है three methyl hexane ठीक है तो one, two, three, four, five, six तो बच्चों यह आ गया methyl group यहाँ पर तो अब बच्चों carbon principle chain में अभी भी three है तो अगर हम बच्चों यहाँ पर बीच में बैठते हैं इस तरीके से तो पूरा ही part symmetric नहीं है तो आप बच्चों कह सब के सब hydrogen या जो carbon है बच्चों different देख लीजे तो यह a, b, c, d, e और f सब अलग है और बच्चों यह खुद भी अलग है जी कॉम्ट लीजे बच्चों six carbon तो प्रिंसिकल chain में एक substitute के इसमें मिलेगे बच्चों आपको साथ product बन जाएंगी ठीक है इसमें सब के सब क्या है बच्चों different आ रहा है ठीक है आंसर तो आचुका है लास्ट option भी है हम उसको भी देख लेते हैं तो टू कॉमा थ्री डाय मिथाइल पेंटेन ठीक है तो फोर्थ आप्शन में है टू पर और और फोर पर बच्चों सबसेटुएंट है तो इसमें देखिए टोटल फाइव कारवन है आप बीच में बैठ जाए इस तरीके से लेफ्ट और राइट पार्ट बच्चों क्या है विल्कुल सेम है यह ए है यह बी है तो बच्चों यह यह बी मिलेगा और यह ब बीच में बैठे हैं वह कारवन डिफरेंट है तो उसका आटेच ही डूजन भी बच्चों क्या होगा तो आप देख लीजिए आप कितने मिल गए यहां मिल गए त्री प्रोड़क्ट तो इस तरीके से किसी से भी पूचा सकता है कि किसमें कितना प्रोड़क्ट मिलेगा ने अगर आप इसको ऐसे भी कट करें तो भी हम कट कर सकते हैं इसका अपर पार्ट और लोवर पार्ट बच्चों क्या सेम नहीं है आप चाहो तो इसको ऐसे भी कट कर लो इस तरीके से यह CS3 ग्रूप है बच्चों इसका लेफ्ट और राइट पार्ट बच्चों क्या है यह लेफ्ट वाला पार्ट और राइट वाला पार्ट क्या है बच्चों वो सेम है तो आप देख सकते हो इसको इस तरीके से तो हम बच्चों देखे है तो बच्चों यह CS3 है तो आप द फॉवरे पट लाइन जो जहां से हम सको खुड कर रहे हैं इसका बटेंगे लिफ्ट और राइट पार्ट सेंगे ऐसे करके लुए तो बटेंगे क्या है अुछंगे यह नहीं तो जिसे इस यह बटेंगे यह हो गया वह किया यह सी होगा यह सी होगा क्योंकि इधर भी इधर भी देखेंगे तो यह CH है बचो इस तरब भी यह CH है उसके लिए तो सेम हो गया अब बचो इसको देखिए चुकि यह mirror image नहीं बन रहा है टाप और बॉटम का यह वाला point बचो क्या है D होगा अलग होगा तो यह D C से जुड़ा है तो बचो यह भी D ह होगा क्योंकि यह B C से जुड़ा हुआ है और यह बचो बीच का point है यह यह भी अलग है इसमें सब के सब बच्चो क्या है different है तो इसके मिल गए five product ठीक है और आपको चाहिए चार ठीक है तो next option जो है बच्चो टू देखिए अब two option में देखिए बीच में बैटो लेफ्ट तो option three में अगर आप देखो बच्चो इसको आप चाहिए ऐसे कट करें या ऐसे कट करें या बच्चो इसको ऐसे कट करें कैसे भी कट करो ठीक है तो आपको क्या मिलेगा इसका मदब ये हुआ ये ए और ये ए सब एक जैसे c3 group है और बच्चो इससे अटेच hydrogen क्या है बी टाइप का होगा बी टाइप का होगा तो कि आप जब इसको ऐसे कट करते हो बच्चो इसका ये पार्ट और ये पार्ट बच्चो क्या SM जाता है ठीक है तो बच्चो इसमें है कुछ ऐसा इस तरीके से तो बच्चो इसमें देखिए ये तो ए रहा ये तो ए रहा बच्चो इसमें कोई hydrogen नहीं है तो हम इसको इस carbon को classify नहीं कर रहे हैं ठीक है अब बच्चो ये क्या होगा B और ये C और ये हो जाएगा D क्योंकि ये किसी तरीके से symmetric है ही नहीं ठीक है अगर आप इसको ऐसे कट करने की कोशिश करते हो तो अभी भी इसका ये left और right पार क्या बच्चो सेम नहीं है तो सब के सब क्या है बच्चो different है answer मिला आपको 4 ठीक है अब बच्चो next question देखते हैं question number 6 तो question number 6 में बच्चों पूछ रहा है how many product अब ये compound है बच्चों इस compound की कितने product बनेंगे ये हमें बताना है ये देखिए बच्चों ये यहाँ पर है CH2, CH3 ठीक है और यहाँ पर है बच्चों CH3 इस तरीके से तो थोड़ा हम इसको और कायदे से ऐसा बना देते हैं तो थाकि की देखने में आसान रहे हमें ठीक है और ये आ गया CH2, CH3 हमने इसको ऐसे लिखा बच्चों दो CH3 के बीच में CH2 आ गया तो दो CH3 के बीच में CH2 है और एक carbon CH2 को छोड़ने के बाद क्या मिल है बच्चों आपको CH2 CH3 अब बच्चों आप इसको देखिए अगर हम इसको यह कैहां से है और से कट करते है यह इसका लेफ्ट और राइट पार्ट का है बच्चों सेम है शट कहां, यह तरीक से यह रए Tech और नियुकंगा हत्व यह UP. जो इस से कारबन से बच्रों किया है डि परिफेंट है ठीक है अब इसी तरीके से बच्छों यह भी वोगा और यह भ Pas चेंचे से जुड़ा है यह S हो ग्या यह वाला पर्ट इमेजी बना रहे है ben Kayla just repeat हो जाएगा अहे सीब tu लिख दिया है इसको मुने लेकर D हो गया इसको मुने रहे AH phase E,the different है क्योंकि इसके पास क्या है इसके side में दो D है और पच्छो ये C है क्योंकि इसके अगल आजू-बाजू कौन है आजू-बाजू B है आप देखिए बच्छो ये खुद अलग है तो A, B, C, D, E, और ये F और ये G तो बच्छो आप देख सकते हो option में हमें total 7 different product मिलते हैं तो यहां से मिलेगा बच्छो 7 product तो answer आजाएगा आपका 2 ठीक है तो next question देखते हैं बच्छो 7 7 में पूछ रहा है carbon chain splits into two or more part by ogenolysis from all except तो बच्छो देखिए 7 में अगर हम बात करें 1,3 cyclobutadine की तो बच्छो आपको structure frequently बराना आना चाहिए यह है 1,2,3 और 4 ठीक है तो यह है बच्छो 1,3 cyclobutadine अगर बच्छो हम इसका ogenolysis करें आपको जानते हैं कि ogenolysis में double bone तूट जाता है ठीक है तो इसके मिलेंगे बच्छो दो पार्ट मिलेंगे आपको इसके ठीक है दो पार्ट में यह तूटेगा एक उपर चला गया एक नीचे चला गया तो यहां से तो दो पार्ट में इस्प्रिट हो रहा है बच्छो second option में देखिए तो second option में है 1,2 dimethyl cyclohex 1-ene बच्छो आप cyclohexene बना लो पहले cyclohexene है और इसमें है 1,2 dimethyl यह बच्छो 1 और यह 2 ठीक है अगर आप बच्छो इसको तोड़ते हो ठीक है तो इसमें बच्छो से एक ही product बनेगा क्योंकि यह इधर setting जुड़ी होई यह है ठीक है तो कह रहा है कि carbon chain splits into two or more part by ogenalysis from all except तो बच्छो यही answer आगया इससे सिर्फ एक ही part बनता है और यह part क्या है बच्छो यह part है बच्छो यह एक ही product बन रहा है और इसमें बच्छो दो product बन रहा है वो दो product का है CHO, CHO ठीक है CH और यह CH और यह CH और यह लगा देना है बच्छो अब बच्छो थार्ड आप्सन भी देख लीजे थार्ड आप्सन में लिखा हुआ है बेंजीन बच्छो हमने बेंजीन का भी ogenalysis करवाया था तो बेंजीन के ogenalysis में 3 moles of glyoxal बनते हैं बच्छो ठीक है तो कह रहा है कि 2 or more तो इसमें 3 product बन जा रहे है ठीक है और next जो बच्छो 4th है 4th में लिखा है isobutene बच्छो आइसobutene यह होता है आप इसकी ogenalysis करोगे तो यहां से टूटे का बच्छो ECH2 है ठीक है ठीक है बच्छो तो हम देखते हैं question number 8 8 में बच्छो देखिए ध्यान दीजिए एक एलकीन है और आपने उसका ogenalysis करवाया और ogenalysis से हमें बच्छो ऐसा compound बना यह CHO और CHO ठीक है बच्छो तो हमें उस एलकीन को identify करना है कि यह एलकीन क्या होगा तो बच्छो ध्यान दीजिए इसमें product में aldehyde आ रहा है ठीक है और फर्स्ट जो option है बच्छो इसमें कुछ ऐसा बना हुआ है अंदर double bond है ठीक है तो बच्छो आप इसको अगर तोड़ोगे ठीक है तो ring देखो यह 7 की ring बन जा रही है और 7 की ring में बीच में जो oxygen आएगा तो यह ketone product बनाएगा तो आप बच्छो इसको ऐसे ही बना लेते हैं हम इस तरीके से और इसको यहां से बस अठा देते हैं ठीक है बच्छो तो कि इसमें देखने हैं कि 1, 2, 3, 4 तो यह carbon है यह carbon है चारो बन रहे है इसका मतलब यह जो बन रहा है बच्छो यह क्या है यह ketone बना रहा है और आपको कह चाहिए हमें layer चाहिए तो हमारा answer बच्छो यह नहीं है similarly बच्छो आप second option को देखिए second option में भी कुछ ऐसा ही किया गया है यहाँ पर double bond करेंगे इसको तोड़ करके तो बच्छो आप अपनी से विजाएक हिसाब से बना तो ऐसे लेजिए ठीक है और यहां क्या करना है double bond oxygen और double bond oxygen तो बच्छो जब कारबन होगा तो कुछन मनेगा इसका मतलब CHO बनाने के लिए कम से कम एक hydrogen तो होना जरूरी है यहाँ पर ठीक है तो थर्ड ओप्शन देखिए किस तरीके से तो इसको देखिए हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं देखिए बाहर की रिंग 6 कारबन की है 1,2,3,4,5,6 ठीक है तो बना ली एक double bond है उसको भी लगा दिया अब चो bridge head वाला point है बच्छो उसमें कितने connected है यह carbon bridge head वाले हो गए और इसमें आपको मिला 1 और 2 carbon का bridge है तो हमने कुछ इसको बच्छो ऐसे बना दिया 2 carbon की bridge को इस तरीके से बच्छो इसे 2 carbon का bridge हो गया तो जब बच्छो इसको तोड़ेंगे यह oxygen अब बच्छो यह CH है यह CH है तो CH के साथ oxygen लगेगा तो बच्छो बच्छो बन जाएगा तो आप इसको देगे तो यह क्या बना CHO और यह बन गया CHO अब यह बच्छो ब्रिज है 2 carbon की तो आगें यह ring देखो तो यह ring बन गी 1,2,3,4,5,6 carbon की तो बच्छो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि ring है 6 carbon की और यह position और यह position पर लगा है बच्छो क्या CHO और CHO बच्छो आंसर आगे है जो product हमें चाहिए वो यह है यह product है 3 तो आप numbering देख सकते हो कि 1,2,3,4,5,6 ठीक है बच्छो 1,2,3,4,5,6 वन और 4 पर क्या लगा हुआ है बच्छो CHO लगा हुआ है तो आंसर आगे है बच्छो ठीक है तो बच्छो यह चीज लिखा था बच्छो यह पॉइंट है option 4 में और option second की बात कर लेते हैं option second में कुछ ऐसा बना हुआ है बच्छो यह यहाँ पर double bond है जब हमें इसको तोड़ा तो बच्छो यह CH है यह CH है तो ठीक है बच्छो यह बन जाएगा आपका CHO और यह बन जाएगा CHO तो इसमें जो CHO आ रहा है बच्छो वो 1,2 पोजिशन पर आ रहा है ठीक है तो बच् इसमें आपको दिया हुआ है कि C7 H10 है जिसका molecular formula है बच्छो एक्स ठीक है और H2 nickel एक्सेस में जाए है ठीक है और बन गया है बच्छो C7 H12 ठीक है और ओजोनोलिसिस करवाते हैं बच्छो तो ओजोनोलिसिस कराने पर कुछ ऐसा product बनता है ठीक है और आपको बतारा है बच्छो ये एक्स और वाई क्या है ये बच्छो ये एक्स और वाई क्या है ये हमें पता लगाना है तो बच्छो देखिए हमें आल्डिहीड चाहिए, ठीक है, जरूण अगर हम first option से देखें बच्छों, तो first option में क्या है, कुछ ऐसा दिया हुआ है बच्छों, इस तरीके से, तो बच्छों, अगर हम इसका orzonalysis करते हैं, यह तूटा, ठीक है, तो बच्छों, अगर हमने इसका orzonalysis कर दिया, तो आप को म तो आप सारे options में एक idea लगा सकते हो कि क्या होगा पूरा पूरा डिटेल में ही सॉल करो हर चीज ठीक है तो हम फर्स टाइम सॉल कर रहे हैं तो इसलिए क्या है हम डिटेल में सॉल कर सकते हैं लेकिन आप options को देखकर भी आसानी से समझ सकते हैं कि हमारा answer कहां से आएगा ठीक ह तो आप इसको देखिए जब हमने इसको तोड़ा ठीक है तो यह डबर बॉंड oxygen ठीक है ठीक है और यह जब आ गया यहां पर मिला CH-O यहां पर मिला CH-O क्योंकि यह CH है और यह CH है तो CH वाला बच्छो लडियाइड बनाता है और कार्बन वाला जो होता है बच्छो वो कीट अप्सन में देख लीजिए बच्छो तो यह हम लेके चल लए हैं कि यह अगर X यह होता तो यह प्रोड़क्त बनता एक्स तो यह है नहीं तो यह बना नहीं रहा अब देखिए हम ट्राइड करते हैं बच्छो इसको कि क्या यह X हो सकता है तो इसको भी तोड़ा आपने होगा ठीक है अब बच्छो देखिये 3rd option कि अब अकर 3rd option में देखो बच्छो तर्ड आप्सन हमें कुछ ऐसा दिया हुए है यह अन्या भर्बोंड लगाया हुआ है ठीक है तो इसको भी तोड़ दीजिए ऐसे तो यह तो चैन यह है यह carbon है ठीक है तो carbon देखो एक तो 3 बन तो बनाते हैं बच्चो इस तरीक ऐसे तो बन गया किटोन और बॉन हमने तोड़ा यह यह बन गया सी अभी भी हमें जो प्रोड़क्ट चाहिए बच्चो वो नहीं मिल ला है इसका मतलब आव अंसर तो आ गया फॉर्थ वाना अंसर है फॉर्थ को चेक कर लिजे आप ठीक है फॉर्थ में बच्चो कुझ ऐसे सजावट दी हुई है यह है यह है और बोन बच्चो कुझ ऐसे लगा दिया है ठीक है आप इसको तोड़ दीजियर दखी में यह यहांप er सी ही है यहांपर इस अछे चाहर है और अक्सिजे अक्सिजें लगादीजिये आप इसके तरफ ड नमबर लिखा अब देखिए फर्स्ट पर क्या है तो फर्स्ट पर क्या है नमबर लिखने से क्या है कि आपके जो सबसेट्टियू जगह पर लगे होंगे वह दिक्कत नहीं करेगा यह नमबर इंग बच्छो आई-उ-प-a-c वाली नहीं है यह हम अपने मन से लिख रहे हैं लिख बीपर्स दिया चो है तो इसका मना बच्छो यही एक्स है और यह प्रोड़क्त बना अब आप नहीं अगर इसका ओधन इसका हाई-डॉजनेस न किया एक्सेस में यह साथ कार्बोन निक्रें तो यह आंसर आ चुका हमारा बच्छो ठीक है थीक हमने लेखा बच्छो question number 10 ठीक है बच्चो question number 10 10 भी देख लेते हैं बच्चो 10 में कह रहा है कि compound C8 H14 है जिसको M कह दिया गया और बच्चो ozonolysis किया तो बना C8 H14 और O2 जिसका N नाम दिया गया और H2 निकिल के साथ बच्चो C8 H16 बनाता है जिसको O नाम दिया गया बच्चों ने इसका chlorination करवाया तो बना C8 H15 C L जिसको P नाम दिया गया और कह रहा है कि यह जो बना है यह one product है बच्चों अब हमें एक आइडिया तो ने जर आ गया कि हमें अब पूछ कह रहा है कि M क्या है ठीक है तो बच्चों हमें वो M चाहिए जिसका hydrogenation करने पर एक product बना है मतलब इसके सभी कारबन से जुड़े हुए hydrogen बच्चों क्या एक जैसे हैं तो आज कारबन का देखिए इसमें तो बच्चों अब आप नजर डाले तो अगर हम first option को देखे तो बच्चों first option तो कुछ ऐसा है इस तरीके से तो बच्चों इसका hydrogenation किया निकिल मिला करके तो बच्चों ये मिला catalytic hydrogenation करने पर तो बच्चों इसका एक product तो बनेगा नहीं क्योंकि यहां से cut होता है ठीक है तो इसके हमने देखे हैं इसका एक product नहीं बनता बच्चों second option में देख लीजिए अब second option में है बच्चों कुछ ऐसे दिये हुआ है ये तो बच्चों आपने इसका भी hydrogenation करवाया है तो double bone तो single bone में change हो जाएगा तो बच्चों इसको यहां से cut किया तो इसका top और bottom से में तो ये भी एक product तो है नहीं कम से कम बच्चों एक तो यहां बन गया एक यहां बन गया दो तो different ऐसे ही हो गए तो ये भी नहीं answer रहा बच्चों हम third option को देख लेते हैं तो third option में बच्चों दिया है आपको ऐसे इस तरीके से तो आप बच्चों देखिए तो और काईल से मना लेते हैं यह रहा बच्चों तो ये 8 carbon का cyclo octene है आप hydrogenation करोगे तो बच्चों double bond single bond में जंज हो जाएगा कुछ ऐसे बच्चों अब देखो सब के सब hydrogen एक जैसे है carbon से जुड़े हुए तो बच्चों इसमें coordination कराओगे तो आपको एक ही product बनेगा कहीं भी chlorine लगा दीजी आप ठीक है तो इस तरीके से हमने देगा बच्चों आंसर आगया हमारा थिरीक आप वो जोनों निसिस करा के देख सकते हो इसमें अब यह वो जोनों निसिस करा होगे तो यह double bond तोड़ेगा और यही पर oxygen जुड़ जाएगा तो यह जो चाहिए आपको मिल जाएगा ठीक है बच्चों तो बच्चों देखिए question number 10 था और 10 में बच्चों अगर आप option 4 भी देखो तो 4 में भी ऐसा कुछ नहीं है देखो इस तरीके से ठीक है अब hydrogenation कराओगे बच्चों तो देखो क्या मिल लाए आपको ठीक है तो इसके भी तो दो ही product है कम से कम A और B ऐ question number 10 के बाद देखते हैं बच्चों 11 question number 11 में तो यह एक X है जिसका आपने odonolysis करवाया और odonolysis करने के बाद जो मिल लाए है वह देखिए H C double bond O CS2 C double bond O CS2 C double bond O H plus formaldehyde तो यह product कहां पर बनेगा उस structure को identify करना है तो फर्स्ट option देख लीजे double bond CH CS3 हम पहली बार solve कर रहे हैं तो हम सारे options को पकड़ सकते हैं क्योंकि concept बहुत ही important है बच्चो पेपर के point of view से बच्चो एक double bond यहां पर लगा हुआ है बच्चो यहां तोड़ा और यहां पर तोड़ा आप देख लिए एक प्रोड़क्ट क्या formaldehyde है बच्चो यहां पर formaldehyde का नामनों इसार नहीं दिख रहा यहां तो CS3, CHO आ रहा है तो formaldehyde यहां तो मिल नहीं रहा है ठीए आंसर गया काम से option ठीक है अब बच्चो सेकेंड option की तरब बढ़ते हैं हम लोग ठीक है बच्चो यहां पर है double bond CS2 बच्चो देखो यहां तोड़ा तो CS2 O आ रहा है एक पार्ट में आपको यही चाहिए CS2 O मिला हमें और बच्चो आप और देखिए यहां double bond लगा हुआ है यहां भी oxygen oxygen लगा दीजिए तो क्या आपको जो चाहिए वो मिला की नहीं मिला तो आप देख लीजिए क्योंकि आपको यहां पर एक possibility बनगी की formaldehyde तो बन रहा है इसका मलब यह option हो सकता है हमारा सही ठीक है तो बच्चो इसको तोड़िए ठीक है तो बच्चो यह क्या है carbon है ketone बन जाएगा CH2 O तो अलग हो गया ठीक है और बच्चो यह क्या है CH बच्चो जब आप इसको तोड़ोगे तो यहां मिलेगा CHO यहां मिलेगा CHO आप देखिए CHO है CHO है CHO CHO है CHO CHO है CHO CHO है CHO और CHO तो दिया हुआ है यह answer आगया बच्चो आपका बच्चो नेक्स्ट देखते है बच्चो इसमें ऐसे ही आप बाकी में ट्राइ कर सकते हो तो चाहिए हमें 2nd option मिलेगा बाकी जगह पर 3rd of 4th में भी यह चीज प्लेजन नहीं आती ठीक है बच्चो आप देखिए Q12 देखते हैं बच्चो Q12 में देखिए यह एक X है ठीक है है ओजोनलिसिस करवाया आपने करवा दिया हमने ओजोनलिसिस करहा कि 3 Opsobutaneal बनता है ओल्ली एक ही बनना है ठीक है बना दिया हमने वह भी बना दिया अब बच्चो अच्चो एच्टू निकल लिया तो ही निकल के बाद वाई बना और फिर इसका जब हम chlorination करवाते हैं बच्चो तो कहरा कि four product बनते हैं तो आप देखिए दोनों तरफ से हम cross check कर सकते हैं तो hydrogenation कराने के बाद आपको ऐसा यह वाई एक ऐसा alkaline होना चाहिए alkaline है बच्चो जिसके four product बनते हो ता बच्चो option के तरफ से चलते हैं तो first option में है one methyl cyclopropene बच्चो यह है cyclopropene और इस पर लगा हुआ है बच्चो एक methyl यह है बच्चो वन methyl cyclopropene बच्चो आप hydrogenation करा दीजिए hydrogenation कराने पर single one मना और इसके product कितने हैं दुनिया जानती है बच्चो आप बच्चो चार वाला चाहिए आप second option देखिए one four dimethyl one four dimethyl cyclohexodiene cyclohexodiene है cyclic hexodiene है मिला बच्चो one two three और four तो बच्चो one पर CS3 है और four पर CS3 cyclohexodiene ठीक है बच्चो आप करा दीजिए ठीक है तो बच्चो यह CS3 यह CS3 तो बच्चो आप इसको बच्चो आप असे भी लिख सकते हैं बच्चौक है वन four पर है इस तरीके से यह CS3 बच्चो आप इसका जाए ऐसे पेट काटो जाए ऐसे पेट काटो आप किसी भी तरीक से इसके अते रही के चातее है और यह मेरे रिमेज बनना है बच्छो बिलकुल, इसमें तो मिलने तीनी प्रोड़क्ट आपको, तो बच्छो हमारा आंसर ये भी नहीं रहा, अब देखें ये बच्छो थर्ड ओप्शन, थर्ड ओप्शन में कहा दिया है, 1, 4, अब ये भी बच्छो है, साइक्लो हेक्साडाइन है, तो देखो बच्छो ये, तो डबल बॉन है बच्छो, 1 और 3 पर, ये 1, और ये 2, और ये 3, कुछ ऐसे, ठीक है, अब 1 पर, तो 3 और ये बच्छो 4 है, तो 1 पर क्या है, 1 पर मिथाइल, और 4 पर मिथाइल, तो बच्छो आप इसका हाइडोजिनेशन कराओगे, तो फिर से भी आगया, जब हम हाइडोजिनेशन कर रहे होते हैं, तो हाइडोजिन सफीचेंट मात्रा में लिए गये हैं, ता इसर है आपका फोर्थ वाला, जिसमें है, साइक्लो हेक्सा वन फोर्डाइन, तो ये 1, 2, 3 और 4, ठीक है, और सबसेटुएंट है बच्छो 1, 2 पर, तो 1 पर और 2 पर है, ठीक है, आप आप आइडोजिनेशन करा दीजिए, तो डबल बोन बच्छो सिंगल बोन में चेंज हो इसके से जुड़ा बिच्छ से जुड़ा हुआ, तो बिच्छो पर पत्चो 1, 2 अघर अप ते ब्च्छो 3, 4 रखेंगे तो बॉच्छो 3, bater fracальная, gjb. compound AC16 H16 ठीक है बच्चो ओजोनलिसिस किया ठीक है तो अगर बच्चो हमने ओजोनलिसिस किया है एक B product बनता है B किया है बच्चो only one product ठीक है और formula है C8 H8O ठीक है बच्चो और कहना है B में OIDOFORM टेस्ट होता है IDOFORM में टेस्ट में बच्चो क्या है positive है बच्चो B में IDOFORM test मिलता है and form sodium benzoate as one of the product IDOFORM test का मतलब क्या है बच्चो IDOFORM बन गया और sodium benzoate बनता है C6H5COONA यह बन गया sodium benzoate अब बच्चो इस structure A को identify करना है तो बच्चो ध्यान दिए हमें एक ऐसा देगे तो first option के तरफ चलते है तो pH CH2 CH double bond CH CH2 pH ठीक है बच्चो तदा हमने बच्चो ओजोनलिसिस किया ओजोनलिसिस में तो बच्चो क्या है bond टूटता है औक्सीजन आके जुडता है क्या मिला बच्चो पीच CH2 CHO तो बच्चो इसमें आइड़ो फोर्म टेस्ट तो नहीं होता ठीक है बच्चो अगर आइड़ो फोर्म टेस्ट मिलाएंगे करेंगे यहां पर बच्चो यहां पर आइड़ो फोर्म टेस्ट देखने को नहीं मिलता क्योंकि आइड़ाफा टेक्स के लिए क्या है जो अलफा पर सी यस थी चाहिए कार्बॉनिल एक और केस में तो नहीं मिलता अब जो सेकंट देखिए कि तो सेकंट में देखिए कि सी यस थ्री CS3 double bone pH ठीक बच्छो ओजनलिस तो हो जाएगा अगर हमने बच्छो इसका ओजनलिस करवाया ठीक है तो बच्छो यह टूटेगा कह रहा कि ओजनलिस का only one product तो बच्छो इसमें तो एक ही product बना ठीकिन बच्छो यहाँ पर मनेंगे दो product two product two product ठीक है ठीक है ठीक है तो CS3 C double bone O CS3 एक ऐसा और दूसरा product बच्छो यह है जिसमें फिनाली गूप लगा हुआ है ठीक है तो यह भी answer नहीं क्योंकि एक ही product बनना चाहिए बच्छो अगर थर्ड ओप्सन में देशलते हैं तो अप्सन थार्ड में बच्छो क्या है इसको भी देख लेते हैं तो थार्ड अप्सन में बच्छो ठीक है तो आइडर फोंग टेस्ट मिलेगा बच्छो इसमें और आइडर फोंग बच्छो यह वाला पार्ट आइडर फोंग में कनवर्ट होता है तो CHI3 और दूसरा वाला पार्ट बच्छो क्या है salt of acid बनाता है तो pH CO- अगर हमने sodium लिया है sodium benzoate और आइडर फोंग ठीक है तो बच्छो आइडर फोंग टेस्ट भी होता है ठीक है और बच्छो अगर आप फोर्थ ऑप्सन पे चलेंगे तो pH, CH double bone और बच्छो यहां पर है CS3 और CS2 pH बच्छो जब आप इसको तोड़ेंगे तो इसमें भी ozonesis पर two product बनने हैं क्योंकि double one का इधर का part इधर पार का part बच्छो का different है तो part difference है two product तो आपको चाहिए तो only one product answer मिला बच्छो हमें three ठीक है बच्छो तो थर्टीन के बाद देखते हैं हम question number 14 ठीक है बच्छो तो question number 14 में बच्छो हमसे पूछ रहा है के compound A है ठीक है compound A है कि प्रेशिप्र क्लोडल के साथ्ध बच्छो धो याद ऊना चाहिए यह टर्मिनल हो क्या है सकता है운데 ठीक हैं हो सकता है मतलब क्या है ही क्यए बच्छ yesterday पोड़ कर देता को ब्रोमीन वाटर को क्या कर देता बचों कलर लेस ब्रांन से गुए-टों इसका मैं एक कर देता है थी को बच्छों सेच्छूराइटेंक है तो उनसाचुरेटिड और साथ में क्या बच्चो रेड़ प्रेसिपिटेड मिलता है मतलब क्या बच्चो यह जो और काई है यह अलकाइन कैसा है टर्मिनल टर्मिनल अलकाइन चाहिए तो बच्चो इसमें एस पी कारब से जोड़ा वह hydrogen है और ट्रिपर बॉन भी है तो ब्रोमीन वाटर टेस्ट और रेड प्रेसिपिटेड मिलेगा क्यूप्रस्प्रोइड के साथ तो इसमें बच्छो दो होमोलोक्स हमें दिये हुए है तीक है यह फर्स्ट और यह सेकंड इसमें कहरा बच्छो आपसे इस कन भी डिस्टिंगुइस्ट बाए देखिए फर्स्ट में है टॉलेंज रीजेंट तो टॉलेंज रीजेंट टॉलेंज रेजेंट यहां मिलेगा यहां मिलेगा तो की टोन में तो नहीं होता लेकिन बचो इस terminal alkyne की वजय से tolerance region में बचो क्या बनता है white precipitate तो white PPT यहां हे मलेगा white precipitate यहां पर भीfilm बचो दोनों ही जिरगा precipitate बनना है पता नहीं चलेगा कौन है दूसरे है बच्चो DNP तो अच्चो क्योंकि कार्बोनिल कंपोंड है दोनों में दी एंपी बनेगा थार्ड है बच्चों बेयर्स रिएजेंट तो बेयर्स रिएजेंट होता है टेस्ट आफ अंसरेशन दोनों में मिलेगा पता नहीं चलेगा फूर्थ है बच्चों आयोडीन और नयोच कौंसेट्र रिए येह समचों िस तरीक से ठीक है बच्चों इसमें आइडल फान टेश्ट नहीं मिलेगा जब header तुस तरीके सबस्चों मिला हमें अंसर मिला फूर्थ ठीक है तो 15 के बाद देखते है बच्छों next question number 16 बड़ाई अच्छा सवाल है OH, CHO, C111CH और COOH पहला है बच्छों sodium metal बच्छों लिखा है कि compound select positive observe the following compound and select positive and negative test respectively बच्छों sodium metal test acidic H का होता है बच्छों इसमें ये acidic, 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 liad में नहीं होता ठीक है बच्छों acidic H है तो मतलब sodium metal test मिलेगा तो मतलब positive है ठीक है तुसरी की बात करें sodium bicarbonate NaHCO3 sodium bicarbonate बच्छों acid का होता है CWH group है तो sodium bicarbonate test भी समें मिलेगा मतलब क्या है positive है मिलेगा ठीक है फिल रिखा है dnp 2,4 dnp 2,4 dnp test मतलब बच्छों carbonyl compound का होता है बच्छों चुकि यहां पर ldiide है तो बच्छों ये dnp test भी positive देगा नेक्स है बच्छों 4 लिउकास तो लिउकास test बच्छों alcohol का होता है OH group है लेकिन ये बच्छों phenol है तो phenol में लिउकास test नहीं मिलता है नेगेटिव है तो तीन test positive एक नेगेटिव है जो कि option है बच्छों 1 ठीक है इसमें दिया है बच्छों plus plus and minus ठीक है ठीक है बच्छों तो next question देखते हैं बच्छों 17 17 देखी विच gas is released when acetamide तो बच्छों acetamide का है CS3 C double bond ONH2 बच्छों यह formula बगरा सब आपको याद होने चाहिए NOH बच्छों ammonia gas निकलती है इसको बताए तो बच्छों test of amide amide में बच्छों जब NOH मिलाते है तो बच्छों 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 आंसर है 3 ठीक है 17 के बाद देखते हैं बच्छों प्यारा सा सवाल है 18 aromatic primary amines तो primary amine बच्छों क्या है ARNH2 ठीक है AR aryl group है जोकी phenyl है can be distinguished from aliphatic primary amines तो अगर इन दोनों को मिला दिया है RNH2 जो यह वही है PHNH2 इनको अलग करना है कैसे हम अलग कर सकते हैं तो लिखा है बच्छों tolerance test तो tolerance test बच्छों amine का तो होता ही नहीं है फिर लिखा है action of on red litmus paper तो litmus paper चुकि दोनों ही basic हैं तो कोई दिक्कत नहीं एक ही जैसा काम करेंगे फिर लिखा है azoditis और HCL से कोई दिक्कत नहीं यह दोनों base HCL से कामाइन कर जाएंगे बच्छों एक ही option बच्छा 3 जो की कह रहा है कि एजो डाइटेस्ट एजो डाइटेस्ट में क्या है बच्छों कि अगर हम बच्छों इसमें कि डाइजोनियम स्वल्ड टेक है कुछ इस तरीके का कंपॉंड मना देता है एक गाइटेस्ट च्छों के साथ हमार एक का है को निनल्मकुयерх कर दैनुद तो निनल्मके बच्छों आर एजो पर एक साथ और डाइट sबusto नहीं होती है कि यह कर पाते हैं एक आप ट्रेंगे कर सकते थे तिन तो ट्रेंगे प्रेंगे नेटमस पेपर को दोनों एक जैसा काम करेंगे, डाइ टेस्ट अलग है, और एक्सन विट डाइलोप एरसील, तो जो कि बच्चो दोनों ही अमीन है, दोनों ही क्या करेंगे, सॉल्ट फर्मिशन करेंगे, ठीक है, तो एक यह अंसर अलग था, जो कि यह 18, ठीक है, अब बच्चो देखते हैं, क्वेशन नमर 19, तो 19 बच्चो पूछा है कि एक औरगेनिक कंपाउंड है, डाज नॉट रियक्ट विट लिवकास रियेजेन, तो लिवकास रियेजेन से रियेक्ट नहीं करता है, बच्चो वो अलकाइन कैसा है, बच्चो अलकाइन है वो यह पाता चल गया, तो अलकाइन टर्मिनल बच्चो फस्ट अप्चन में है, पर अलकाइन टर्मिनल बच्चो थर्ड अप्चन में है, बचा क्या, सेकेंड और फोर्थ, तो सेकेंड और फोर्थ बच्चो बच्चो सेकेंड अलकाइन है, लेकिन टर्मिनल नहीं तो यह आज़र नहीं हो सकता फोर्थ एलकीन है तो यह तो कट गया पूरी तरीके से तो फर्स्ट और थर्ड में अब हम आके रूके तो फर्स्ट में देखिए CS3, CH, OH, C triple bond CH ऐसा है अब अब थर्ड ओप्सन में कुछ ऐसा है HC triple bond C और CH2, CH2 OH तो बच्छो इन दोनों जगे पर white precipitate तो बनेगा एक तो बात ता है क्योंकि SP carbon यहाँ पर भी है और SP carbon यहाँ पर भी है तो यह acidic है white precipitate tolerance region से बनाएगा अब आंसर आएगा हमारा कहां से कि Lucas region से आसानी से react नहीं करता तो यह है 1 degree alcohol वच्छो यह क्या है यह 2 degree alcohol ठीक है तो primary alcohol Lucas region से आसानी से react नहीं करते हैं ठीक है तो does not react with does not react with Lucas region ठीक है तो आंसर आगया 3 तो देखते हैं next question number 20 20 में पूछ रहा है कि C5 H10O molecular formula है और Naocl के साथ chloroform बनता है कैसे कितने isomers होंगे structural isomers इसके जो chloroform बनाएंगे बच्छो यह क्या है हेलोform test है यहाँ पर chlorine और Naoc लिया है मतलब carbonyl compound है तो इसमें aldehyde या ketone हम बना सकते हैं बच्छो किसमें कोई भी aldehyde हम देखें C4H9 इसमें तो बच्छो यह test तो मिलेगा नहीं तो Naocl के साथ chloroform यह नहीं मनाएगा ठीक है बच्छो तो कि हाइलोform के लिए कम से कम बच्छो यहाँको at least CS3 CS3 तो चाहिए यही होना चाहिए alpha CS3 चाहिए और इस सभी cases में alpha CS3 हमें नहीं मिलेगा ठीक है बच्छो आप देखिए next ketone में चलते हैं बच्छो हम तो ketone में बच्छो क्या है कि alpha CS3 मिलता है 5 carbon ने टू लिखे C3S7 तो बच्छो इसके case में chloroform बन जाएगा और दो isomars बनेंगे structural बच्छो इसके वोगि C3S7 को हम दो तरीके से लिख सकते हैं तो बच्छो 20 में answer मिला 1 ठीक है next देखते हैं बच्छो question number 21 तो 21 में पूछ रहा है बच्छो कि एक organic compound C6H8 बच्छो उसका formula क्या है C6H8 है और only one symmetrical di ketone बनाता है बच्छो जाओं इसका ogenolysis करते हैं तो बनता है only one symmetrical di ketone तो यह एक di ketone मनता है ठीक है और जो product है di ketone gives dnp test इसमें मिलता है बच्छो dnp 24 dnp test मिलता है and does not give idofarm test लेकर बच्छो इसमें आइडो form test नहीं होता है अब उसको पता करना है कि वह इस compound का structure क्या है ठीक है बच्छो तो देखिए तो अगर हम first की बात करें बच्छो देहान दीजिए यह double bond अगर आप इसको तोड़ोगे तो आपको तो डाई ketone मनाना है बच्छो यहां तो CH है यहां CH है यह है CH है यह है CH तो इससे तो मिलेगा बच्छो जब तोड़ेंगे तो आपको पता है और जो जो बांड को तोड़ते हैं तो oxygen आके लग जात करो कि टू में चैनल अगर यहां से तोड़ते हैं यहां से तोड़ते हैं तो डाई ketone तो बन गया बच्छो यह ऐसे रहा कि डाई ketone बना तो लेकिन इसमें बच्छो इसमें क्या है formula C6H8 चाहिए ठीक है, तो gives only one, एक ही बनता है बच्चो इसमें, इसमें तो साथ में एक product और बन रहा है आपका, CH2O ठीक है, क्योंकि बच्चो ये CS2 है ये CS2 है, इसमें साथ में बच्चो का एक product और बन रहा है एक ही चाहिए आपको इसमें ठीक है, जिसमें धो product बन रहा है टू product ठीक है, overall ये क्या 2 mole है तो total product बने आपके बच्चो 3 ठीक है, अब देखिए next, बच्चो 3 तो 3 में बच्चो देख लेते हैं जिसको अगर आप यहां से तोड़ते हो और दोनों रिसिस में तो मिला बच्चो कुछ ऐसे बच्चो ये CS3 और ये CS3 बच्चो अलफा का CS3 आ गया तो इसमें आइडर फॉर्म टेस्ट में मिलेगा I2 और एने वेज के साथ ये आइडर फॉर्म टेस्ट देगा जोकि कहरा कि ऐसा compound चाहिए जो आइडर फॉर्म टेस्ट ना देता हो तो आप बच्चो एक ही option बच रहा है और उसमें देखिए फॉर्थ वाले को ठीक है ये है और बच्चो यहाँ पार डबल बॉन जब इसको तोड़ेंगे बच्चो ओजोनों डिसीज में तो बच्चो आपको ये ketone और ये ketone बच्चो ketone है एक ही product बना है इसमें बच्चो 2,4 DNP मिलेगा लेकिन ये ketone है बच्चो इसमें आइडर फॉर्म टेस्ट नहीं होगा ठीक है तो बच्चो आंसर आगया आपका 21 का फॉर्थ ठीक है बच्चो next question देखते हैं बच्चो 22 ठीक है बच्चो तो question number 22 देखते हैं बच्चो 22 में हमसे पूछ रहा है कि C7H12 है बच्चो C7H12 ठीक है और जोनलिस हो गया बच्चो उसका और बना P plus Q ठीक है P responds to tolerance test तो tolerance test P में बच्चो होता है और आइडर फॉर्म टेस्ट भी होता है इसमें दोनों होते हैं ठीक है अच्छी बात है और Q जो होता है बच्चो ड़स नोट रिस्पॉंड विट बोथ रिएजेंट तो बच्चो Q में ना तब tolerance test होता है ना ही आइडर फॉर्म होता है ठीक है तो अब आपको पता करना है कि यह compound कौन सा है तो बच्चो देखिए option से चलते है यह तो अच्छो आप इसको तोड़िए यहां से तो जब हमने इसको break किया बच्चो यह कहा है CS3 और यह CH एक product मिला बच्चो आपको CS3 CHO प्लस अब दूसरा product मिलना है बच्चो हमें यह CHO ठीक है तो अब देखिए तो formula देख लें तो 1,2,3,4,5,6,7 है तो बात करें चेस्ट की तो बच्चो अगर हम इसमें देखें तो इसमें टॉलेंस टेस्ट और आइडर फॉर्म दोनों ही मिलते हैं ठीक है बच्चो इसमें आप देखो तो टॉलेंस, डियेजेंट और आइडर फॉर्म दोनों टेस्ट मिलेंगे तो कि बच्चो क्या है यह अलफा CS3 है और LD है ठीक है अब आप इसको करो तो अगर मानों ने इसको क्यों बना लिया तो यह P होगा अगर यह P है तो क्योंकि बच्चो अलडिया को तो टॉलेंस जश मिले हा बच्चो लेकिन Direissance ॉपयां कि बात करो आइडर फॉर्म टेस्ट बच्चो यहांपर नहीं मिलेगा क्योंकि आइडर फॉर्म क्यलिए तो अलफा CS3 चाहिए जूकि है नहीं यह आप आप बच्चो CS2 मिला ए तो घल्ठ हो गया यह तो आलसम नह इसी में नहीं होगा ठीक है तो अब ये भी आंसर नहीं है अपना ठीक है बच्वों थर्ड देखते हैं थर्ड में देखिए CH-CS3 बच्वों हमने इसको यहां से तोड़ा तो आपको एक प्रोड़क्ट मिला बच्वों कीटोन और दूसर मिला CS-3-CHO बच्वों CS-3-CHO तो अभी देख लिया है बच्वों इसको इसमें टॉलेंस टेस्ट भी मिलता है और आइड़्युम्द्स भी उता है ठीक है अब एक इसमें अगर हम अहां की बात करें आजफ़्ों की बात करें क्योंकि यह ketone है ketone में tolerance test नहीं मिलता तो सेम बच्चों यह उपर इन दोनों में भी लगेगा अगर idroform देख रहे हो तो नहीं मिलता है लेकिन बच्चों इसमें tolerance test मिलता है लेकिन बच्चों इसमें क्या है आइड़ फॉर्म टेस्ट नहीं मिलना आप यह चाहिए था कि idroform test भी मिले और tolerance test भी मिले ठीक है बच्चों तो पी ऐसा होना चाहिए था वो भी नहीं बन रहा है तो आप देखो तो क्यूँ में कुछ नहीं हो रहा है तो क्यूँ तो यह हो गया ठीक है और पी क्या हो गया प तो बच्चो 22 के बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नूमर 23 तो 23 में बच्चो एक कंपाउन है P और जिसका फॉर्मूला है C5H8 ठीक है बच्चो वो दुनों निसीस हो गया ठीक है करवा दिया हमने दुनों निसीस और फिर बच्चो क्यूप्रस क्लॉराइड भी आ गया CO2Cl2 और NH4OH ठीक है तो कहरा है कि रेड़ प्रेस्पिटेट बना तो रेड़ प्रेस्पिटेट बनने का मतलब क्या है इसमें SP कारवन से जुड़ा हुआ क्या है hydrogen है तो ऐसा आपको अलकाइन चाहिए जिसमें SP कारवन से जुड़ा हुआ hydrogen हो ठीक है तो वह है यह CWH 1 2 2 पर है CS3 CS3 और यह H यह बना और प्लस Q बनता है ठीक है तो बच्चो टू मिठाइल प्रोपियोनिक एसिट बनेगा खहां पर ऐसा अलकाइन जहां पर ब्रांचिंग होना चाहिए तो बच्चो इसमें क्या है ब्रांचिंग है ब्रांच्ड एलकाइन है यह और ब्रांच्ड एलकाइन कौन सा है बच्चो फरस्ट में तो ब्रांचिंग है नहीं सेकेंड में ही ब्रांचिंग है बच्चो आंसर आगया आपका सेकेंड वाला क्योंकि सेकेंड वाले में क्या है बच्चो CS3, CH3 और ये H C triple bond CH, ठीक है तो जब आप बच्चों यहां से ozonalysis करोगे इसका, चुकि एसिड बन रहा है तो बच्चों कौन सा ozonalysis है Oxidative ठीक है, तो ये वाला part acid बनाएगा बच्चों, CS3, CH CS3 CWH plus एक कारबन है, ती जाकर के CO2 में break हो जाता है, ठीक है तो ये बच्चों, ऐसा Q हो गया, Q के बारे में तो कोई दिक्कत ही नहीं थी, तो ये है बच्चों, जिस तरीके से ये होगा, बच्चों हमने देखा, question number 23 ठीक है बच्चों अब 23 के बाद देखते हैं, question number 24 ठीक है, तो 24 में कहारा है कि एक अलकीन है, इसका हमने ओजूनलिसिस करवाया, give only one product, तो एक ही product बनता है, मतलब वो अलकीन कैसा बच्चों, symmetrical है, तो आप फटा-फटा ऐसे अलकीन को देखिए, जो symmetrical हो, तो first बारा अलकीन बच्चों चुकि दो डबल बॉंड है एक प्रोडक्ट तो नहीं बनेगा ठीक है सेकेंड वाला देखिए एक डबल बॉंड है लेकिन बच्चों ये एलकीन ठीक है सिमेट्रिकल नजर आ रही है आगे भी चेक करते हैं ठीक है अब एक्स की बारे में कहानी में देख लो क्या है? मतलब बच्चों क्या है? IOH, इसके साथ भी रिश्पॉंड नहीं करता है खामोस है ठीक है आईड़ोफंक टेस्वी नहीं देता फिर क्या करता है यह डीनपी देता है टू फोर डीनपी के साथ यह लोग प्रिसिपीटेड बना देता है ठीक है अब बताओ वह एलकीन क्या है तो बच्छो एक प्रोड़क बनना है तो फर्स्ट ऑप्सन कट गया इस तरीके से यहां से चूटेगा तो एक प्रोड़क तो है नहीं हो दूने से इसका कट गया और बच्छो सेकेंड आप्सन की बात करो इस तरीके से ठीक है बच्छो प्रोड़क बन्या बच्छो आपका डबल बॉन ओ और प्लस यह, तो दोनों बच्चों सेमि प्रड़क्ट है, एक, दो, तीन, फोर, वन, टो, ठीज़ एन फोर, ठीक है, तो यह प्रड़क्ट तो एक ही बंदा है, only one product, लेकिन कहरा बच्चों, tolerance test नहीं होता, तो ketone में tolerance test नहीं मिलेगा, आईडर फॉंक टेस्ट भी नहीं होता लेकिन बच्चों इसमें क्या है यह CS3 है तो ठीक है बच्चों यह दोनों सेमी कंपॉउंड है अगर इसमें हम बात करें tolerance region के साथ तो tolerance region test नहीं देता लेकिन बच्चों इसमें आईडर फॉंक टेस्ट आइडो फॉंट टेस्ट बच्चों इसमें मिलता है क्योंकि बच्चों ये क्या है अलफा CS3 प्रजेंट है ठीक है ये अभी हमारा आंसर नहीं है ठीक है अब देखिए थार्ड की तरह बढ़ते हैं बच्चों तो थार्ड ओप्सन में क्या है ऐसा ब्रेक करें ब्रेक करने पर बच्चों टू मोल्स बने क्योंकि दोनों पार्ट से बसे मिट्रिकल है ये जैसे ये था वैसे ही है तो बच्चों इसमें नेगिए चुकि कीटोन है और बच्चों अलफा पर आप CS3 नहीं है अलपा पर CS2 है टॉलियंस रीजिएंट टेस्ट तो कीटोन में नहीं मिलता आइडोफों टेस्ट भी बच्चों कीटोन में नहीं मिलता ऐसा कीटोन जिसमें lifea CS3 होना चाहिए तो फिंस मेंbedा बच्चों आइडोफोंग टेस्ट भी मिलेगा क्योंकि यह कार्बोनिल कंपॉंड है तो बच्छो आंसर आ गया है जो हमें चाहिए था वो है 3 ठीक है और बच्छो अगर आफ फॉर्थ भी चेक करो तो फॉर्थ तो कहानी कुछ ऐसी है इसको जब आप तोड़ोगे और दोनों इसमें तो बच्छो प्रॉड़क्ट तो एक बन रहा है इस तरीके से ठीक है बच्छो कुछ ऐसे है ठीक है तो प्रॉड़क्ट तो एक है लेकिन बच्छो इसमें क्या है अलफा सी अस्त्री है तो आइड़ो फॉर्म टू टेस्ट मिलेगा बच्चों और हमें यह चाहिए टा जिसमें आइड़ो फॉर्म टेस्ट भी ना होता हो ठीक है तो आंसर आ गया बच्चों इसमें त्री तो बच्चों देखते हैं next question number 25 25 में देखिये कि when primary amine is worn with carbon disulfide in the presence of mercury chloride the product is तो बच्चों हमने आपको बताया था कि primary amine का यह hopman mustard oil test है mustard oil में बच्चों alkyl isothiocyanate बनता है तो बच्चों यह क्या है alkyl isothiocyanate इसकी इसमें बच्चों mustard oil जैसे होती है तो यह बच्चों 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 25 हो गया अब देखते हैं बच्चों इसमें answer मिला आपको अब बच्चों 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 देखते हैं question number 26 exercise 2 का last सवाल तो कह रहा है कि बच्चों कि एक aromatic amine है aromatic amine बच्चों हमने ले लिया यह है c6 h5 ns2 यह बच्चों aromatic amine इसको कह दिया है यह x है ठीक है तो x was treated with koh h और प्लस एक another compound y एक y compound है ठीक है गरम करते है इसको और fall smelling gas c6 h5 nc बनता इसका मतलब यह aromatic compound में c6 h5 group होगा तो मतलब यह isosinate बन गया तब बच्चों ध्यान देजिए यह carbylamine test है carbylamine test में koh के साथ बच्चों हम chloroform लेते हैं यह बच्चों यह वाई हो गया ठीक है बच्चों तो carbylamine में हम क्या रहते हैं क्लोरोफोर्म के साथ koh और chloroform होता है तो koh के साथ chloroform है y तो पता चल गया ठीक है बन गया अब कह रहा है कि y y जो है y the compound y was formed by reacting z with chlorine तो मतलब क्या है बच्चों कि यह जो बच्चों chloroform है ठीक है तो आपको in the presence of slagged line बच्चों होता है caoh hold twice यह क्या है बच्चों कि slagged line ठीक है बच्चों अब ध्यान दिजिए यह कौन सा टेस्ट है तो आपको करना कि जेड क्या है तो ध्यान दिजिए बच्चों कि chlorine plus oh minus यह बनते हैं हेलो फॉम तो हेलो फॉम बनाने हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो बच्चों जेड क्या है एक कारबोनिल compound हो सकता है या alcohol हो सकता है ठीक है तो बच्चों option में देखिए option 2 की बात करें अगर तो CS3 c double bond OCS3 इसमें बच्चों chlorine और calcium hydroxide बेस लेते हैं नियो एचो या calcium hydroxide हो बच्चों इसमें अलफा CS3 है तो अगर यह जेड है यह क्या करेगा बच्चों chloroform बना लेगा बनाएगा कि नहीं बनाएगा ठीक है तो answer आगया 2 अब बच्चों तो कोई चांस ही नहीं है वह खुदी होई दिया है ठीक है और थार्ड में क्या है बच्चों में CS3 OH लिया है तो methyl alcohol में तो यह test ऐसा chloroform बनाई नहीं सकते उससे और फोर्ड में क्या है C6H5NS2 तो एनिलीन तो हो गई नहीं है ठीक है बच्चों तो answer आगया 2 झाल आगया 2